नीदरलैंड के गवर्नमेंट ने लॉकडाउन के नियमों में थोड़ी छूट देना शुरू कर दिया है। नीदरलैंड की गवर्नमेंट ने कोरोना संक्रमण के चलते पूरी तरीके से लॉकडाउन लगाया था, पर अब वहां पर लॉकडाउन को ख़त्म कर दिया गया है। लेकिन कुछ रिस्ट्रिक्शन अभी भी जारी हैं, जैसे कि एक जगह पर एक साथ आठ या आठ से ज़्यादा लोग इकट्ठे नहीं हो सकते हैं। यूरोप में अब एक बार फिर धीरे धीरे कोरोना संक्रमण कंट्रोल होने लगा है, जिससे अब वहाँ की सरकारें ये मान रही हैं कि ओमिक्रॉन से ज़्यादा खतरा नहीं है, इसलिए वो रिस्ट्रिक्शन में धीरे धीरे छूट देने लगी हैं। इसी के चलते फ्रांस ने भी यूके से आने वाले पैसेंजर्स के लिए अपने नियमों में बदलाव कर दिया है, यानी कि अब यूके से सभी पैसेंजर फ्रांस के लिए ट्रैवल कर सकते हैं। यदि आप भारत से टर्की जाना चाहते हैं या दुनिया के किसी भी देश से टर्की जाना चाहते हैं तो आपको अपने साथ कोरोना वायरस का नेगेटिव पीसीआर टेस्ट रिपोर्ट लेकर ट्रैवल करना होगा। ये नियम टर्की की गवर्नमेंट ने 16 जनवरी से लागू कर दिया है। साउथ अफ्रीका ने क्वारंटीन और लॉकडाउन के नियमों को अब कम्प्लीटली ख़त्म कर दिया है, यानी कि अब यदि आप साउथ अफ्रीका में पहुंचते हैं तो वहां पर आपको क्वारंटीन में रहने की ज़रूरत नहीं होगी। कोरोना वायरस के संक्रमण को देखते हुए फिनलैंड की गवर्नमेंट ने 31 जनवरी तक फ्लाइट ऑपरेशन पर बैन लगा दिया है, यानी कि अब 31 जनवरी तक आप फिनलैंड के लिए ट्रैवल नहीं कर पाएंगे। जापान की गवर्नमेंट ने थाईलैंड से आने वाले पैसेंजर्स को तेरह दिन के लिए इंस्टीट्यूशनल क्वारंटीन में रहना कंपलसरी कर दिया है। गौरतलब है कि पहले ही जापान की गवर्नमेंट ने साफ कर दिया था कि वो फरवरी से पहले अपने इंटरनेशनल बॉर्डर को पूरी तरह से ओपन नहीं करेंगे। और अभी जिन देशों के लिए जापान ने अपनी इंटरनेशनल सीमाएं खोली हैं, उनके लिए भी रिस्ट्रिक्शन और स्ट्रिक्ट कर दिए गए हैं। मलेशिया की गवर्नमेंट ने ट्रैवल नियमों में बदलाव किया है, जिसके तहत अब यदि आप ट्रैवल करके मलेशिया में एंट्री करते हैं और आप फुल्ली वैक्सीनेटेड हैं तो आपको इंस्टीट्यूशनल क्वारंटीन में नहीं रखा जाएगा। पिछले दो महीनों के दौरान यदि आप कोरोना वायरस से संक्रमित हो चुके हैं तो भी आपको मलेशिया में एंट्री के बाद क्वारंटीन में नहीं रखा जाएगा। मलेशिया की गवर्नमेंट द्वारा ये नियम 13 जनवरी 2022 से लागू कर दिया गया है। संयुक्त अरब अमीरात के दुबई, शारजाह इत्यादि शहरों से भारत यात्रा करने वाले प्रवासियों को लेकर अंतर्राष्ट्रीय यात्रा के लिए दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं, जो कि 17 जनवरी की मध्यरात्रि से लागू हो जाएंगे। संयुक्त अरब अमीरात के किसी भी शहर से यात्रा करके मुंबई पहुंचने वाले सारे प्रवासियों को अब सात दिन के कंपलसरी होम क्वारंटीन और आगमन पर आरटीपीसीआर टेस्ट के कंपलसरी सूची से हटा लिया गया है। ये गाइडलाइन 17 जनवरी की मध्यरात्रि से लागू हो चुकी है। आपको बता दें कि प्राधिकरण ने 29 दिसंबर को ये अनिवार्य कर दिया था कि जो भी लोग संयुक्त अरब अमीरात से आ रहे हैं वो मुंबई में आने के साथ ही एयरपोर्ट पर आरटीपीसीआर टेस्ट करवाएंगे और सात दिन तक कंपलसरी होम क्वारंटीन में भी रहेंगे।